मौसम जैसे ही बदल रहा है ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही हैं और मीठे की क्रेविंग भी बढ़ती जा रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना शेयर की जाए आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सी सिनेमन बन की रेसिपी। सिनाबॉन से बहुत ज़्यादा अच्छे बन के तैयार होंगे, ये मेरी गारंटी है। और इस रेसिपी में एक ट्विस्ट ये भी है कि ये कमर्शियल रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मतलब वन के जी फ्लावर के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लोगों ने हाफ़ लीटर दूध ले लिया है, उसमें दो अंडे शामिल किए हैं, एक ईस्ट का पैकेट शामिल किया है जो कि 11 ग्राम्स का है और इसके अंदर हम शामिल करेंगे 10 ग्राम्स ऑफ सॉल्ट, मतलब वन टीस्पून हमें इसमें सॉल्ट का शामिल करना है और 200 ग्राम्स पिसी हुई चीनी शामिल करनी है। ये हमारा लिक्विड बैटर बनकर तैयार हो चुका है जिससे कि हमें आटे को गूंदना है। इतनी सिंपल सी रेसिपी है कि आप पूरी फैमिली के लिए या फिर दावत के लिए कोई रेसिपी देख रहे हैं तो इससे बेस्ट रेसिपी कोई नहीं होगी, क्योंकि इसमें आपके काफ़ी सारे बंस बन के तैयार हो जाएंगे। ऑलमोस्ट थर्टी बंस बन जाएंगे वन के जी की रेसिपी से। यहाँ पे हमारे पास वन के जी मैदा है और मैदे के अंदर हम ये लिक्विड डाल के हमें एक सॉफ्ट सी डो तैयार कर लेनी है। आप चाहें तो हाथों की मदद से भी इसे गूंद सकते हैं और अगर आप इसे हाथों से नहीं गूंदना चाह रहे तो आप किसी भी इलेक्ट्रिक बीटर या फिर मशीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें बहुत स्ट्रेची डो चाहिए जो कि जिसके अंदर स्ट्रेच बहुत अच्छा हो, जिससे कि आपके सिनेमन बन बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। ये एक ऐसी रेसिपी है जो कि बीट करती है सिनाबॉन के बंच को। तो ये रेसिपी बहुत ही हिट होने वाली है और अगर आप लोगों में से कोई इसको फॉलो कर रहा है और इसका रिज़ल्ट कैसा आता है कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर शेयर करना है। बहुत इजी पीजी सी रेसिपी है, मेरे घर में ये रेसिपी बहुत पसंद की जाती है और अगर आप अपना कोई बिज़नेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो इससे परफेक्ट बिज़नेस कोई नहीं हो सकता, क्योंकि ये इतनी परफेक्ट रेसिपी है। बहुत सारी चीज़ें मार्केट में डोनट्स और पेस्ट्रीज़ वगैरह तो आ चुकी हैं, मगर सिनेमन बंस का बिज़नेस अभी तक किसी ने स्टार्ट नहीं किया। बहुत अच्छा मौका है, एक छोटा सा स्टॉल लेकर आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। इसकी कॉस्ट भी बहुत कम आती है और अच्छे रेट्स में आप इसे सेल भी कर सकते हैं। यहाँ मैं इसको स्पैचुले की मदद से मिक्स कर रही हूँ और आपने इसको मिक्स करते हुए आटा इसका गूंद लेना है। अगर आपको इसके अंदर मैदा थोड़ा कम लगे तो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं और आपको डो थोड़ी पतली लगे तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा शामिल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे 100 ग्राम मक्खन का। 100 ग्राम्स Butter को इसको ऐड करेंगे, अनसॉल्टेड Butter है और इसको अब हम नीड कर लेंगे और बहुत अच्छी सी अपनी डो तैयार कर लेंगे। ये इतनी ज़बरदस्त रेसिपी है कि इस रेसिपी से आप इतने परफेक्ट बन बना सकते हैं और चाहें तो आप इसे बनाकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं और इसकी कटिंग करके आप इसे दोबारा से बेक कर सकते हैं। मतलब आप इसका बड़ा बैच बनाना चाह रहे हैं तो पूरा बैच बना के आप इसे फ्रीज़ भी कर सकते हैं। बहुत इजी रेसिपी है, ईजी के साथ साथ ये बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है और बहुत टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसको बहुत अच्छे तरीके से नीड कर लेंगे और नीड करने के लिए हमने इस्तेमाल किया है इलेक्ट्रिक बीटर का। आप चाहें तो इसे हाथ से भी गूंद सकते हैं।
आप चाहें तो इसकी छोटी रेसिपी भी बना सकते हैं, मगर मैं अपनी पूरी फैमिली के लिए बना रही थी, जिसके लिए मुझे ये काफ़ी बड़ी रेसिपी रिक्वायर्ड थी, इस वजह से इसे मैंने वन के में तैयार किया। यहाँ पर मैंने इसे रैप करके रख दिया था और आप देख सकते हैं कि डो हमारी कितनी अच्छे तरीके से ब्लूम हो चुकी है। इस टाइम पे हम इसको पंच करेंगे और पंच करने के बाद हम इसको रोल कर लेंगे और रोल करने के बाद हम बनाएंगे सिनेमन बंस, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होते हैं। डो आप देख सकते हैं कितनी स्ट्रेची है। जितनी स्ट्रेची और अच्छी आपकी डो होगी उतने ही अच्छे आपके सिनेमन बंस बन के तैयार होंगे। आपको डो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करनी, उसकी वजह ये कि अगर आप इसे ज़्यादा हार्ड कर लेंगे तो इससे आपके बंस अच्छे नहीं बनेंगे। यहाँ पे 200 ग्राम्स हमारे पास Brown Sugar है, शक्कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अंदर हमने 3 टेबल स्पून भर कर शामिल की हैं ग्राउंड सिनेमन के, पिसी हुई दालचीनी के। पिसी हुई दालचीनी और Brown Sugar को हम मिक्स कर लेंगे, जो कि हम इसके अंदर filling करेंगे। उसके अलावा हमारे पास रूम टेम्परेचर पर है Butter. Butter हमारे पास 100 ग्राम्स है और यहाँ पर हम अपनी डो को रोल कर लेंगे काउंटर टॉप के ऊपर। मैं एक ही दफ़ा कर रही हूँ, आप चाहें तो चार हिस्सों में करके भी कर सकते हैं। इससे ये है कि आपको बहुत आसानी हो जाएगी, मगर मैं एक ही दफ़ा में करूँगी और एक ही दफ़ा में इसकी लेयरिंग करूँगी। सबसे पहले हम इसके ऊपर Butter को स्प्रेड कर लेंगे। Butter की क्वांटिटी को आप बढ़ा भी सकते हैं, मगर 100 ग्राम्स मोर देन एनफ है आपकी इतनी डो के लिए। इसको आप रूम टेम्परेचर पे ला के जिस तरह आप पराठे में filling कर रहे होते हैं, बिल्कुल इसी तरह आपको इसके ऊपर स्प्रेड कर लेना है मक्खन को और इसके बाद स्प्रिंकल कर देना है अपना Brown Sugar वाला जो मिक्सचर है वो। मिक्सचर आपका प्रॉपर तरीके से सारी साइडों पे जाना चाहिए और आपकी जो डो की थिकनेस है वो वन सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। One centimetre more than enough होती है और रोल होके वो काफ़ी अच्छी ब्लूम भी हो जाती है। यहाँ से हम इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे ये Brown Sugar का मिक्सचर। जो लोग मीठा नहीं भी पसंद करते या जिन लोगों को कन्फेक्शनरी या बेकरी की चीज़ें नहीं भी पसंद, उनको भी इसका टेस्ट बहुत पसंद आता है। ये मैं आपको थोड़े से डिफरेंट तरीके से बनाना सिखा रही हूँ। इसके अंदर हम cinnabon स्टाइल बंस बना रहे हैं, मगर Cream चीज़ के बजाय मैं आपको इसको कैरामल सॉस के साथ बनाना सिखाऊंगी, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। Cream चीज़ या फिर कंडेंस मिल्क वाले तो आपने ट्राई किए होंगे, मगर आज मैं आपको कैरामल सॉस के साथ बताऊंगी, जो कि बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं और सबसे बड़ी बात है कि घर पे पड़ी हुई चीज़ों से बन के तैयार हो जाते हैं। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं इस्तेमाल करेंगे जो कि आपको बाज़ार से लानी पड़ेगी। इसको डो को हम रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद हमें इसे सिर्फ कट करना है और इससे तकरीबन मेरे थर्टी सिनेमन बंस बन के तैयार हुए थे इस डो से। यहाँ पर एक धागा लिया है और धागा लेने के बाद इस तरह हम क्रिस क्रॉस करके इसको कट कर लेंगे और इसकी बहुत अच्छी शेप आती है। अगर आप इसे नाइफ़ से करेंगे तो इतने परफेक्ट कटिंग नहीं आएगी। किसी भी बेकिंग ट्रे के अंदर इसे असेंबल कर लेंगे। असेंबल करने के बाद हमें इसे बेक करना है। बेक करने के लिए आप ओवन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे पतीले में भी बेक कर सकते हैं।
मैं जब इसे बेक करी थी, एक स्लॉट तो मेरी बेक हो गई थी ओवन के अंदर, फिर गैस चली गई थी, जिसकी वजह से मुझे सिलेंडर वाले चूल्हे पे इसको पतीले में बेक करना पड़ा। मगर दोनों में रिज़ल्ट आपका एज इट इज़ सेम ही आता है, इसलिए कोई भी आपकी इसमें कंडीशन नहीं है कि आपके पास अगर ओवन नहीं है तो आप सिनेमन बंस नहीं बना सकते। आप चूल्हे पे भी बहुत ज़बरदस्त से सिनेमन बंस बना सकते हैं। सिर्फ आपको पतीले को प्री हीट करना है, कोई भी देचकी वाला स्टैंड रखना है और उसके ऊपर अपनी ट्रे रख के उसको लो फ्लेम के ऊपर कुक कर लेना है ढक कर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सारे हमारे सिनेमन बंस बनकर तैयार हो चुके हैं और इसे हम राइस होने के लिए छोड़ देंगे हाफ़ एन आवर के लिए। हाफ़ एन आवर के बाद हम इसे बेक होने के लिए अवन के अंदर रख देंगे और अवन में जाने के बाद ये और भी अच्छे ब्लूम हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। और यहाँ पर हम तैयार कर लेंगे अपनी कैरमल सॉस को। कैरमल सॉस के लिए हम लोगों ने यहाँ पर ली है हाफ़ कप शुगर और इसको हम कैरमलाइज होने देंगे बहुत ज़्यादा लो फ्लेम के ऊपर। ये हमारी शुगर कैरमलाइज बहुत अच्छे तरीके से हो चुकी है। इसके अंदर हम शामिल करेंगे एक पैकेट क्रीम का, मतलब 200 ml क्रीम हम इसके अंदर शामिल करेंगे और आप टेट्रा पैक की क्रीम इसके अंदर शामिल कर सकते हैं। और इसको थोड़ी देर पकने देंगे, ये थोड़ी सी क्रिस्टलाइज होगी, उसके बाद नॉर्मल हो जाएगी। अगर आपका मिक्सचर बहुत ज़्यादा थिक हो गया है तो आप इसके अंदर हाफ़ कप दूध का भी शामिल कर सकते हैं, जिससे कि इसका टेक्सचर बिल्कुल ज़बरदस्त बन के तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे हमारे सिनेमन बंस बेक हो चुके हैं और टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और कितना गुई है। बस आपको इसको प्लेट के अंदर सर्व करना है। बहुत लाइट सा इसका मीठा होता है और टेस्ट बहुत अच्छा होता है। अगर आपको थोड़े से ज़्यादा स्वीट पसंद है तो आप इसके ऊपर सॉस को पोर करेंगे। कॉम्बिनेशन में आप आइसक्रीम को भी रख सकते हैं और आप चाहें तो इसके ऊपर क्रीम चीज़ को भी स्प्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत ज़बरदस्ती हमारी टॉपिंग तैयार हो गई है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपना फीडबैक भी शेयर कीजिएगा कैसे बने आपके सिनेमन बंस, क्योंकि ये रेसिपी मेरी एक हिट रेसिपी है जो मैंने आज आपके साथ शेयर की है। अगर आप सीखना चाहते हैं कोई और रेसिपी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी कि आपकी हर तरह की रिक्वेस्ट को देखा जाए और वही रेसिपी बनाई जाए। सीज़न के हिसाब से मुझे ये रेसिपी बहुत परफेक्ट लगी थी। अगर आपको भी अच्छी लगी है तो अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर हमारे बहुत ज़बरदस्त से सिनेमन बंस बन के तैयार हो चुके हैं।